गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स आज की क्लास में हम राजस्थान का मतस्य जनपद जो की 16 महाजनपदों में से एक था उसके बारे में अध्यन करेंगे रिग्वेद आर्यों का प्राचीनतम गरंथ है और उससे कुछ एतिहासिक तथा भोगोलिक जानकारी भी मिलती है रिग्वेद में जिन प्रमुख आर्य दलों का वर्णन है उनमें मतस्य भी है मतस्य आर्यों ने सरो प्रथम भरतपूर जैपूर तथा अलवर के प्रदेशों में अपनी बस्तियां पसाई थी राजस्थान के सांस्कृति कितिहास में मतस्य जनपद का अपना एक विशिष्ट इस्थान रहा है भारत में प्रारंबिक आरे संक्रमन के बाद राजस्थान में जिन आरे जनपदों का उदय हुआ उनमें मतस्य जनपद भी था प्राप्त साक्षों के अधार पर विद्वानों की माननेता है कि मतस्य जन्पद आधूनिक, जैपूर, अलवर, भरतपूर जिलों के मध्य वर्तिक शेत्र में फैला हुआ था ऐसा अनुमान है कि इस जन्पद का विस्तार चंबल की पहाड़ियों से पंजाब में सरफ्ष्वती नदी के समीप वर्ति जंगल तक था इससे स्पस्ट है कि यह जन्पद ने होकर एक महा जन्पद था और बहुत बड़े शेत्र में फैला हुआ था मतस्य लोगों का सर्व प्रथम उलेक रिगवेद में राजा सुदास के विरोधियों के रूप में मिलता है रिगवेद में मतस्यों का उलेक एक प्रमुख आरे समू के रूप में किया गया है कोशित की उपनिशद और शत्पत ब्रामन ग्रंथों में भी इस महाजनपद का उलेख मिलता है शत्पत ब्रामन में लिखा है कि यह जाती सरस्वती नदी के किनारे पर आबाद थी और मतस्यों के एक राजा द्वसन द्वेत्वन ने सरस्वती नदी के तट पर प्रमुग आरे जनुद्वारा संपन्न किये गए अश्वमेद यग में भाग लिया था मनु सहिता के अनुसार मतस्य जन्पद ब्रह्म रिशी देश का एक भाग था अत्य प्राचीन काल में मतस्य महा जन्पद एक महत्योपून आरे जन्पद था महा भारत में मतस्य लोगों और उनके महा जन्पद का अनेक प्रसंगों में उलेक मिलता है एक इस्थान पर कहा गया है कि जंगलों में भठकते हुए पांड़ों ने इस क्षेतर में काफी समय बिताया था इस क्षेतर के लोग जरासंग के भै से उत्तर की और पलायन कर गए थे एक अन्य प्रसंग में लिखा है कि अपने पूर्वी अभियान के दोरान भीव ने इस देश को जीता था सहदेव ने भी अपने दक्षनी अभियान के दोरान इस क्षेतर के कुछ भूभाग को जीता और अर्जुन ने अपने अग्यातवास के समय इसी देश का चैन किया था महाभारत काल में मतस्य जनपद पर विराट नामक राजा का शासन था ऐसी माननेता है कि इसी राजा ने जैपूर से लगबक 85 किलोमेटर की दूरी पर इस्थित विराट नगर को बसाया था और इस नगर को मतस्य देश की राजधानी बनाया महाभारत के विवर्णा मुसार पांडवों ने अपने अग्यातवास का अंतिम वर्ष छद्म वेश में विराट राजा की सेवा में वितीत किया था अग्यातवास के अंतिम दिनों में दूर्योधन को इसकी भनक पड़ी और उसने बिना किसी उचित कारण के विराट प्राकरमन कर दिया और उसकी सेना मतस्य जनपद के पशुधन को ले जाने लगी संयोगवश उसी दिन पांडवों के अग्यातवास का अंतिम शन गुजर चुका था और अरजुन ने गांडीव को हाथ में संभाल कर दूर्योधन की कौरव सेना को मार बगाया कौरव सेना पशुधन छोड़ कर भाग गई इस घटना से राजा विराट को पांडवों का वास्तिविक परिचे मिल गया प्रसन्वोकर राजा विराट ने अपनी पुत्री राजकुमारी उत्तरा का विवाह अर्जुन के पुत्र अभिमन्यों के साथ कर दिया महभारत के युद के समय राजा विराट एक शक्तिशाली सेना के साथ पांडवों की साहिता के लिए कुरुक्षेत्र में पहुचा महभारत के विवरणा नुसार युद में भीश्म पितामय ने मतस्य देश के अनेक सेनिकों को मार गिराया था द्रोन ने तो एक ही प्रहार में मतस्य देश के पांसो गोड़ों को मार गिराया कान ने भी मतस्य सेना की रिल तोड़ने में महतपूर योगदान दिया अन्त में राजा विराट अपने तीन पुत्रों उत्तर, श्वेत और शंक के साथ पांड़ों के पक्ष में लड़ता हुआ मारा गया उसका दामाद अभी मन्यू भी युद में वीरगती को प्राप्त हुआ उसकी म्रत्यू के बाद उत्तरा ने परिक्षित नामक पुत्र को जन्म दिया यही परिक्षित बाद में पांड़ों तथा उनके विशाल राज्ये का उत्तरा दिकारी बना अब हम देखते मतस्य महाजनपद की शासन विवस्था मतस्य देश की प्रारंबिक शासन विवस्था का सुरूप क्या रहा होगा यह कहना कठिन है परंतु शत्पत ब्रामन और महाबारत के विवरणों से एक बात इसपस्ट है कि मतस्य महाजनपद में दीरगावदी तक रास्तंतरात्मक शासन पदद्दती का स्थित्तु रहा होगा और उसकी शासन विवस्था वेदिक युग के अन्य रास्तंतरात्मक जनपदों की भांती ही रही होगी मतस्य के पडोस में शाल बसे हुए थे शालो जनपद वर्तमान अलवर्ग शेत्र में फैला हुआ था, सीमान तों को लेकर दोनों जनपदों में प्राय सशस्त्र संगर्ष छिड़ जाता था, अतसेन ने प्रसिक्षन और सेना पर विशेश ध्यान दिया जाता था, परंतो इस सम्मंद में विश्तरिक जानकारी उप अध्यात्मिक द्रस्टी से काफी उन्नत एवं स्रेश्ट हैं, और वे लोग सत्य की रक्षा के लिए द्रड संकल्प के साथ सदेव तक पर रहते हैं, महभारत की विवरण से ही पता चलता है कि लोगों का जीवन सुखी और सम्रद था, समाज में इस्त्रियों को सम्मान जन के स्थान प्राप्त था, वे लोग स्वादिष्ट और पोष्टिक भोजन के शोकीन थे, वे नाना प्रकार के साधनों से अपना मनोरंजन किया करते थे, चोपड और पासे खेलना, संगीत एवं नरत्ते, गुड़सवारी और शिकार, मनोरंजन के मुख्य साधन थे, अपनी रचना नत्मुक में लिखा है कि कथक शैली का प्रनेता मिहीर ईसापूरु दूसरी सदी में मतश्य देश में हुआ था, इससे संगीत और रत्ते के प्रती मतश्यों की अभिरुची का पता चलता है, मतश्य जन्पद को प्रारंब से ही अनेक कठिनाईयों का सामना क करना पड़ा, वस्तुते आर्यों के संक्रमन काल में सभी प्रमुक आरे जन्पद अपनी अपनी सीमाओं और राजनितिक सत्ता के प्रभाव को बढ़ाने में सलगन थे, शाल्वों की भाती चेदी महाजन्पद भी मतश्य का प्रोसी था और दोनों के मद्दे प्राय संगर शुआ करता था, चेदियों का प्रभूत्व मतश्य महाजन्पद पर हो गया था, लेकिन यह अधिक समय तक कायम नहीं रहा, कुछ समय बाद मतश्य जन्पद स्वतंत्र हो गया, मतश्य जन्पद का पतन कैसे होता है, इस सम्बंद में हम देखते हैं कि यद्दपी सिकंदर महान के आक्रमण के समय मतश्य जन्पद पर कोई प्रतेक्ष प्रभाव नहीं पड़ा, परन्तु एप्रतेक्ष रूप से उसके आकरमण ने मतश्यों के लिए नई समस्य उत्पन कर दी, जिसने उसके अस्तित्त और उसकी सुरक्षा को गंभी रूप से प्रभावित किया, सिकंदर के आकरमण से जरजरित परन्तु अपनी स्वतंतरता को सुरक्षित रखने को उत्सुक दक्षिन पंजाब की मालव, शीवी तथा आरजुनायन जातियां जो अपने साहस और शोरे के लिए प्रसिद्ध थी, अन्य जातियों के साथ राजस्थान में आई और अपनी अपनी सुविधा नुसार यहां बस गई, भरतपुर और अलवर के क्षेतर में आरजुनायन बस गए, अजमेर, टोंक, मेवार के मद्धे वर्ति क्षेतर में मालवों ने अपनी बस्तियां बसाई, और चितोड के आसपास शीवियों ने अपना प्रभुत्तु इस्थापि अधिक समय तक टिक नहीं सकता, और धीरे-धीरे मतस्य जनपद की सैनिक शक्तिक शिरिण होती गई, और आरजुनायन तथा मालव लोगों की शक्ति सुद्रण होती गई, चेदियों के स्वतंत्र होने के बाद, मतस्य महाजनपद को पहले मालवों और अरजुनायन से लोग इसा का शिकार होना पड़ा, मगद के समराटों ने भारत के अन्य भागों के महाजनपदों के समान, मतस्य महाजनपद को भी जीत कर अपने सामराज्य में मिला लिया